जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel excellence by A P S पर। मैं ए पी एस आपका स्वागत करता हूं। आज मैं डिस्कस करने वाला हूं आपको यहां पर दो हज़ार सोलह का solvedpaper. दो हज़ार सोलह के solvedpaper में अभी मैं आपको इंग्लिश को डिस्कस करने वाला हूं। यहां पर इससे पहले मैं हिंदी को डिस्कस कर चुका हूं, अभी इंग्लिश को डिस्कस करूंगा। फिर सारे सब्जेक्ट होने के बाद एक लास्ट में फुल लास्ट वीडियो बनेगा फुल solvedpaper का, जिसको आप देख सकते हैं आसानी से, और सारे क्वेश्चन आपको सारे सब्जेक्ट के एक ही जगह पर मिल जाएंगे। पिछले वीडियोस देखने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। यूट्यूब की प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि सारे क्वेश्चंस को आप लिखते जाइए, और जैसे कि लास्ट टाइम आप अच्छे से रिवाइज़ कर पाएंगे। अगर आपको व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ दूंगा, जिससे कि आपको समय समय पर इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी excellence and model school entrance exam से रिलेटेड। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Question number sixteen, choice the odd one. Option A Hindi, Sanskrit, English, science. तो इसका सही आंसर है साइंस, क्योंकि ये तीनों लैंग्वेज हैं और ये क्या है, टेक्निकल सब्जेक्ट है। Next question number seventeen, the rhyming word of Nile is. Option A goal, option B tell, option C del, option D hell. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी टेल। टेल इसका सही आंसर है। Next question number eighteen, there is not dot dot water in the bucket. Most important question है ये, so learn now and write now. Option A much, option B many, option C few, option D some. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मच। मच इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। Question number nineteen, this train dot dot very fast. Option A run, option B running, option C runs, option D go. तो इसका सही आंसर है रन्स। ऑप्शन सी बिल्कुल ही राइट आंसर। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, so learn now and write now. Question number twenty, you have dot dot very well. Play, played, plays, playing. तो इसका सही answer option B played. Played इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, so learn now and write now. सारे क्वेश्चंस को लिखते जाइए, जिससे कि लास्ट टाइम आप अच्छे से रिवाइज कर पाएंगे। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के बीच शेयर ज़रूर करें, जिससे कि उनको भी फ़ायदा मिल सके, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके, जो आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। और कई सारे क्वेश्चन आपके लास्ट ईयर के पेपर से रिपीट होते हैं, कोई भी पेपर आप देख लेना। The meaning of the word elect is reject, refuse, keep, choice. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी चॉइस। चॉइस इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, so learn now and write now.
Question number twenty two, a person who is not able to read or write. Option A scholar, option B literate, option C illiterate, option D intelligent. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी इलिटरेट। जो पढ़ा लिखा व्यक्ति नहीं होता है उसे हम कहते हैं इलिटरेट, और लिटरेट कहते हैं जो पढ़ा लिखा व्यक्ति होता है। Next question number twenty three, the noun form of teach is teach, option B teacher, option C taught, option D none of these. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी टीचर। टीचर इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। Next question number twenty four, dot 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 God bless you. Option A may, option B might, option C can, option D. Question number twenty four, dot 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 God bless you, may, might, can, could. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मे। मे इसका सही आंसर है। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है, so learn now and write now. कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है आपके एग्जाम्स में, देख लेना कोई भी पेपर उठाकर। अगर आपको इनके पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, आपको पीडीएफ भी उपलब्ध करा दिए जाएंगी। ठीक है। Next question number twenty five, one who does water fitting, electrician, plumber, carpenter and barber. जो पानी की फिटिंग करता है उसे हम क्या कहते हैं? तो ऑप्शन बी प्लम्बर कहते हैं। जो लाइट की फिटिंग करता है उसे इलेक्ट्रीशियन कहते हैं। कारपेंटर हम बढ़ई को कहते हैं, फर्नीचर वगैरह बनाता है। और बार्बर बाल काटने वाले को कहते हैं। ये भी क्वेश्चन आ चुका है आपके एग्जाम्स में। Question number twenty six, I have come without dot dot umbrella. तो आपने सिम सिंपली पढ़ा होगा ए ई आई ओ और यू, ये और आपके हिंदी वर्णमाला के स्वर की जब कॉम्बिनेशन मिल जाता है तो वहाँ पर हम एन का यूज़ करते हैं। किसका? एन का। और एन का यूज़ करते हैं M B A, B A और आपका एम एल ए, फिर एस डी ओ, इस तरह के वर्ड्स के आगे भी हम एन का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर अम्ब्रेला है, ये इंग्लिश वर्णमाला का यू जो है ना वॉवेल है, और ऐसे ही अम्ब्रेला आप लिखोगे तो हिंदी में तब भी आपका क्या आएगा, हिंदी वर्णमाला का स्वर आएगा। तो इसके लिए हम हमेशा इस्तेमाल करेंगे एन। कैसे यूज़ करते हैं? एन। और दा हम फेमस चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, और ए वॉवेल्स जो कॉन्सोनेंट होते हैं उनके कॉम्बिनेशन के लिए यूज़ करते हैं। Question number twenty seven, she get up dot dot six o'clock daily. Option A on, option B upon, option C in, option D at. तो इसका सही आंसर है एट। ऑप्शन डी बिल्कुल ही राइट आंसर है। Question number twenty eight, the puller of ox is.
Option A oxeus, option B bull, option C cow, option D oxen. तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी ऑक्शन। Option इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ चुका है आपके एग्जाम्स में दो से तीन बार। Next question number twenty nine, divide the sweet the sweets dot dot all the student. जब भी दो से अधिक लोगों के बीच कुछ चीज़ डिवाइड की जाती है उसके लिए हम अमोंग यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं? पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बताया था अमोंग। और जब दो ही लोगों के बीच में किस चीज़ को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है उसके लिए हम बिटवीन का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप समझ चुके होंगे कि आंसर क्या होने वाला है। Option A between, option B in, option C among, option D to. तो इसका सही आंसर है अमोंग। अमोंग बिल्कुल ही राइट आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि दो से तीन बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है आपके लास्ट ईयर के एग्जाम्स में, तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। So learn now and write now. Next question number thirty, the opposite word for worse is option A better, option B bad, option C able, option D ill. तो इसका सही आंसर है बेटर। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, तो learn now and write now. और इसका जो है ना आपको व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, आपको व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ दिया जाएगा, जिससे कि समय समय पर आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी excellent and model school entrance exam से संबंधित। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें, जिससे कि क्या आ, वीडियो बनाने में भी और ज़्यादा इंटरेस्ट आता है मेरे को। अगर आपके रिस्पॉन्स अच्छे आते हैं और जो भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे पूछे गए हैं उनके आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों भी चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, बेल आइकन को दबाएं जिससे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके और दोस्तों भी ज़्यादा ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। फिर मिलेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अगले पार्ट में हम एनवायरनमेंट को डिस्कस करेंगे। अभी हिंदी और इंग्लिश को डिस्कस हो चुका है। हिंदी का पिछला वीडियो डिस्कस किया था, उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। जय हिंद फ्रेंड्स, जय हिंद students, thank you for watching.